भारत देश में अपनी बढ़ाई कंप्लेट करने के बाद दूसरे देश में जाकर अपने भारत देश का नाम उचा करने में अजेपाल सिंग बंगा की एक एहम भूमी का है अजेपाल सिंग बंगा आज अपनी महनत की वजह से किसी की भी पहचान के मौताज नहीं है लेकिन आज वो जिस पत पर बैठे हुए हैं, वहां तक पहुँचने के लिए लोग सपने देखते हैं, ये उनकी गड़ी महनत और लिडर्शिप कॉलिटी का ही नतीजा है, कि वो मास्टर कार्ड के CEO भी थे, पर इनकी इस सकसे जर्नी में कई इंटरस्टिंग मोड आए, दोस वो मूल रूप से पंजाब के जालंधर के रहने वाले हैं, और ये एक सिख परिवार में पले बड़े हैं, इन्होंने अपने बच्पन के दौर में बड़े पैमाने पर यात्रा भी की हैं, साथ ही इनका बड़ा भाई मनविंदर सिंग बंगा है, जो की पेशे से एक बिज अनुशासन और जीवन में बड़े भूज रखने की परंपरा हैं, साथ ही उनके परिवार में हर कोई न कोई अपने पैरो पर खड़ा जैसे इनके दादा जी और इनके पिता जी जो एक सेना अधिकारी थे और इसी परंपरा के चलते इनको ये मुकाम हासिल हुई हैं, अज दिल्ली और हैतराबाद से की, क्योंकि इनके पिता एक सेना अधिकारी और इसी वज़े से इनका ट्रांसफर अलग-अलग राज्यों में होता रहता था, जिसके वज़े से इनको काफी ज्यादा परेशानिया भी झेलनी पड़ती, लेकिन इन्होंने अपनी स्कूली बंधन संस्थान, एहमदाबाद से MBA की डिगरी हासिल की, अजे पाल बंगा ने अपने बिजनस करियर की शुरवात 1981 में नेसले के साथ किया था, जिसमें अजे बंगा ने 13 साल तक काम किया था, जिसमें इन्होंने कई एहन भूमी का निभाई, जैसे सेल्स, मार्केटिंग और जनरल मानेजमेंट से जुड़े, जिसके बाद ये पैपसिकों से जुड़े, और इसमें इन्होंने अपना बहुत बड़ा योगदान दिया, पैपसिकों को भारत में ओपन करने का और इन्होंने अमरिकन रिड़ ग्रॉस, क्राफ्ट फूड्स और डाउ इंक में और इकास के वरिष्ट उपाध्यक्ष के रूप में काम किया हैं। उसके बाद उन्होंने 2005 से 2009 तक सिटी ग्रूप एशिया पैसिफिक के CEO के रूप में कार्य किया और अमरिकी उपर राश्रपती कमला हैरिस के साथ पार्टनर्शिप और सेंट्रल अमरिका के सह अध्यक्ष के रूप में भी काम कर चुके हैं। साल 2015 में अमरिका के पूर्वर राश्रपती बराग ओबामा ने उन्हें व्यापार पॉलिसी और वारता के लिए राश्रपती की सलाहकार कमेटी में भी चुन लिया था। अजे बंगा साल 2010 में मास्टर कार्ड के CEO और प्रेसिडेंट के त अजे पाल बंगा को व्यापा ग्रूप से सवभाग के मिला था। अजे बंगा विदेश नीती संख और वित्य सेवा गोलमेज सम्मिलन के भी सदस्या है। ऐसा भी कहा जाता है कि ये सोशल डिवलप्मेंट की तरफ इनकी गहरी रूची हैं। और तो और ये विदेश संब बंधबरिशद और नियू यॉर्क के आर्थी क्लब के सदस्या भी हैं। ये जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि अजे पाल सिंग बंगा को दुनिया में चौथा सबसे शक्तिशाली भारतिय व्यक्तियों में इनकी गिंती की जाती हैं। और बंगा जी एंटरप्राइज कम् पार्टनर्स और नाशनल अर्बन लीग के ट्रस्टीयों बूर्ड में काम किया। और नियूर्क हॉल आफ साइंस के ट्रस्टी बूर्ड की उपाध्यक्षबी थे और ये साल 2000 में सिटी ग्रूप में शामिल हो गए थे जहां उन्होंने अपनी कमपनी के एशिया पैसिफिक शेत्र में कई लिडर्शिप के पदों पर काम किया था जब बंगा मास्टर कार्ड के सीयो बने उसके बाद जन्वरी 2021 में मास्टर कार्ड के सीयो के पद से इस्तिफा दे दिया इस पद पर अजे बंगा की एहम भूमिका थी और इसी भूमिका में अजे बंगा कमपनी की ल लाने का लक्ष रखा था दोस्तों अब हम इनके परिवार के बारे में बात करें तो इनके फैमिली में इनके पिता हरभजन सिंग बंगा जो एक सेना अधिकारी थे और इनकी मा जस्वंत कौर जो एक गुरुईनी थी अजे बंगा की बतनी का नाम रीतू बंगा हैं और इनके आप जानते हैं अजेपाल सिंग बंगा के बाद मास्टर कार्ड के नए CEO माइकल मिबैक हैं अजेपाल सिंग बंगा ने अपनी मार्केटिंग स्टैटेजिस मास्टर कार्ड से सभी लोगों के बीच में इतना पॉपुलर कर दिया कि ये एक स्टेटस सिंबल बन गया और तो से सिनमानित किया था और जैसे कि आप सभी को पता है कि इनके भाई हिंदुस्तान यूनिलीवर के पूर्व चेर्मन मनविंदर सिंग बंगा भी एक जाने माने उत्योग पती हैं अभी तक तो हमने इनके फैमिली करियर एजुकेशन के बारे में जाना है लेकिन अब बात कर करीब 206 मिलियन डॉलर थी जो भारतिय रुपए में कम से कम 17 अरब 9 करोड रुपए होते हैं उन्होंने पिछले 13 साल में 6 करोड 99,86,2001 डॉलर से ज्यादा मुल्य के में स्टॉक बेचे गए हैं अजे बंगा मास्ट कार्ड में सीयो के रूप में 23 करोड 25 लाख कमा रहे थे लेकिन इनके पास 11 करोड 31,30,489 डॉलर से अधिक मुल्य के मास्ट कार्ड स्टॉक की 60,000 से ज्यादा यूनिट्स थी हाला कि ये सभी आखने साल 2021 तक के हैं उन्होंने मुख्य रूप से फाइनेंस इंडस्ट्री में अपने सफल करियर के माध्यम से अपनी संपत्ती अरजि किया हैं मास्ट कार्ड के CEO के अलावा ये इंस्टिशनल बैंकिंग, अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट, वेल्थ मैनेजमेंट, कंज्यूमर बैंकिंग समेथ कई बड़ी जिम्मेदारियां संभाली हैं और डट कर हर चीजों का सामना किया हैं वे सिटी ग्रूप में सीनिय लिडर्शीप और एक्जिकेटिव कमेटी के सदस्य भी थे, यहां तक डेविड मलपास वर्ल्ट बैंक के पत पर काम करते थे, लेकिन अभी चल्द ही डेविड मलपास ने अपने पत से इस्तिफेर देने का एहलान किया था, और अब वर्ल्ट बैंक ने बताया है कि वो डे केपाल सिंग बंगा के सक्सेस्पूल स्टोरी हमें कमेट बॉक्स में कमेट करके जरूर बताएं, साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, तो चैनल क सबस्क्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें, ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिविकेशन आपको मिल सकें